नमस्कार दोस्तों स्वागे थे आप सभी का नॉलिज पंडित के यूटूब चैनल पर हम आपके लिए आज एक खास वीडियो लेकर आए हैं साइंस के मोश्ट इंपोर्टन चुनिंदा पचास प्रशनों का ये वीडियो हर एक्जाम के लिए माश्टर वीडियो है तो पूर next question है अश्वगंधा तथा अफीम के पौधे किन बाग़ों से ओशधियो महत्व के पदार्त पराप्त किये जाते हैं next question है ने है गो सी पीम किस पॉधे का वैग्यानिक या वानसपतिक नाम है तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा कपास यहां दोस्तों option number C रुई कपास का वेग्यानिक नाम है GoCPM अगला कौशन है मदुमक्खी पालन के लिए सरवादिक उप्योग तो समझी जाने वाली प्रजाती कौन सी है मदुमक्खी की कौन सी प्रजाती मदुमक्खी पालन में सबसे ज़्यादा प्रयोग की जाती है तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा अप्शन नमबर सी प्रजान का सही उत्तर हो जाएगा नेक्ट कौशन आपके सामने है मदुमक्खी के छटे में पाई जाने वाली मदुमक्खी के कितने प्रकार होते हैं तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा तीन प्रकार होते हैं, option number A प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा, तीन प्रकार की मखिया होती है Next question है, सुद्ध सहद सुरक्षित कितने समय तक रह सकता है, क्या उत्तर हो जाएगा तो सुद्ध सहद जो है, हजारों वर्शों तक यहाँ सुरक्षित रह सकता है, option number C प्रशन का सही उत्तर है Next है, रेशम कीट पालन का प्रचलन सरप्रथम किस देश में हुआ माना जाता है, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा रेशम कीट पालन चीन में सबसे पहले शुरू हुआ माना जाता है अगला प्रशन है, प्रतेक वरक किडिनी लगभग एक लाख, एक करोड़ तीस लाख, माफ करिएगा यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा एक करोड़ तीस लाख वरक नलिकाओं से मिलकर बनी हैं, जिनें हम क्या कहते हैं तो प्रतेक वरक यानि किडिनी लगभग जो है, एक करोड़ तीस लाख वरक नलिकाओं से मिलकर बनी होती हैं और ये सभी जो कहलाती है, right answer हो जाएगा इन्हें क्या कहते हैं, तो इन्हें option number सही उत्तर हो जाएगा, nephron कहा जाता है, c प्रशन का सही उत्तर है Next question है, मूत्र अमलिय होता है, इसका pH मान कितना होगा? मूत्र अमलिय प्रकृति का होता है, और इसका pH मान option number 6 हो जाएगा, right answer हो जाएगा, आप सभी को पता है, pH scale माइनस में जाते हैं, अमल 7 जो रहता है वो उदासीन और प्लस में जाते हैं, छार Next question देख लेते हैं, मनुश्य का तंत्र का तंत्र कितने भागों में बटा होता है? तो मनुश्य का तंत्र का तंत्र तीन भागों में बटा होता है, option number A प्रशन के लिए सही उत्तर हो जाएगा Next question है, मनुश्य का कंकाल तंत्र कितने भागों का बना होता है? तो कंकाल तंत्र दो भागों से मिलकर मनुश्य का बना होता है अगला प्रशन आपके सामने है, मनुश्य के सिर के अंत्ह कंकाल के भाग को खोपडी कहते हैं, इसमें कितनी हड़ियां होती है? तो खोपडी में कुल 29 हड़ियां होती है? राइट आंसर हो जाएगा, option number 29 हड़ियां खोपडी में इस्तित होती है प्रशन है मनुश्य का कशेरुक दंड कितनी कशेरुकाओं से मिलकर बना होता है निम्न मैंसे कंकाल तंतर के क्या काम होते हैं तो कंकाल तंतर के काम होते हैं शरीर को कोमल अंगों को सुरक्षा प्रदान करना शरीर को निश्यत आकार प्रदान करना पेशियों को जुड़ने का आधार प्रदान करना उपरुक सभी प्रशने का सही उतर है एक वयश्क मनुष्य के सरीर में हड़ियों की कुल संख्या कितनी होती है तो एक वयश्क मनुष्य के शरीर में हड़ियों की कुल संख्या लगभग 206 होती है next question आपके सामने है मनुष्य में बालिया वस्था में हड़ियों की कुल संख्या कितनी होती है तो मनुष्य में बालिया वस्था में हड़ियों की कुल संख्या लगभग 208 होती है right answer हो जाएगा मनुष्य के शिर में कुल कितनी हड़ियों की संख्या होती है तो मनुसके सिर में 29 हड़ियां होती है राइट आंसर हो जाएगा प्रारम में रीड की हड़ियों की संख्या कुल कितनी होती है तो प्रारम में रीड की हड़ियों की कुल संख्या 33 होती है राइट आंसर हो जाएगा विक्सित होने पर रीड की कुल हड़ियों की संख्या कितनी होती है तो विक्सित होने पर रीड की कुल हड़ियों की संख्या 26 होती है विटामिन A की कमी से होने वाला रोग कौन सा है तो विटामिन A की कमी से होने वाला रोग रतोंदी है जो आँख से संबन्दित है विटमिन B की कमी से होने वाला रोग कौन सा है तो विटमिन B की कमी से बेरी बेरी रोग होता है विटमिन C की कमी से होने वाला रोग कौन सा है तो विटमिन C की कमी से इसकरवी नामक रोग होता है सही उत्तर हो जाएगा विटमिन D की कमी से कौन सा रोग होता है तो विटमिन D की कमी से रिकेट्स नामक रोग होता है सही उत्तर हो जाएगा अगले प्रशन पर चलते हैं विटामिन E की कमी से होने वाला रोग कौन सा है तो विटामिन E की कमी से होने वाला रोग जनन शक्ती का कम हो जाना option number A प्रशन का सही उत्र है विटामिन के की कमी से कौन सा रोग होता है ये बहुत ही important question होते है रिस्क पर ये question गलत होते है एक्जाम में क्वी confusion होता है विटामिन के की कमी से होने वाला रोग कौन सा है तो रक्त का ठक का ना बनना option number B प्रशन का सही उत्तर हो जाएगा बीज सुधार का प्रमक उद्देश क्या होता है बीजों के सुधार का प्रमक उद्देश क्या होता है तो अधिक उपज करना option number C प्रशन का सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट कॉश्शन देख लेते हैं अगला प्रशन है चावल की उननत किस्म कौन सी है तो चावल की उननत किस्म जो है पूसा बास्मती आप्शन नमबर C प्रशन का सही उत्तर हो जाएगा पौधों को हाइड्रोजन की प्राप्ती किस से होती है तो पौधों को हाइड्रोजन की प्राप्ती जल से होती है अप्शन नमर ए प्रशन का सही उत्तर है नेक्स्ट है शरीर के भीतर रख्त परीभरमण में लगभग कितना समय लगता है तो लगभग तेई सेकंड का समय शरीर के भीतर रख्त परीभरमण में लगता है शोद करताओं द्वारा यहां सिद्ध किया गया था कि मनुश के शरीर में लगभग कितने बाल होते हैं तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा लगभग 50 लाख बाल मनुश के शरीर में होते हैं एक बार सास लेने की क्रिया में कितने सेकंड का समय लगता है तो एक बार सास लेने की क्रिया में लगबग पांच सेकंड का समय लगता है हिर्दे गती कम हो जाने पर इसे सामा नवस्था में लाने के लिए पेस मेकर का प्रियोग किया जाता है मनुश में भोजन के पाचन की संपूर प्रक्रिया कितनी अवस्था में पूर्ण होती है अमाशय में भोजन लगभग कितने समय तक रहता है तो अमाशय में भोजन जो है लगभग चार गंटे तक रहता है उप्शन नमबर A प्रशन का सही उत्र है अमाशय में निकलने वाले जठर रस में कौन सा एंजायम होता है तो अमाशय से निकलने वाले जठर रस में पैपसि दिन लगभग कितना आंत्रिक रस इस्त्रावित होता है तो आतों से लगभग स्वस्त मनुष्ट में लगभग दो लीटर आंत्रिक रस निकलता है लेगर हैंस दीपका की खोज किस सास्त्री ने की थी तो लेगर हैंस दीपका की जो खोज है वो लेगर हैंस नहीं की थी राइ विल्यम हारव ये रक्त परिशंचणर तंत्रकी कोँच क Tea थी एक स्वस्थ मनुष्य के हरदय का भार लगभदह इतना होता है मनुष्य का हरदय कितने कोष्ट्ड वन्टा होता है दू मनंदृ का हरदय चार कोष्ट्ड रक्त शरीर से हर्दय की और रक्त ले जाने वाली रक्त वाहनिया क्या कहलाती है तो इन्हें हम धमनी के नाम से जानते हैं ब्रून वस्था में हर्दय एक मिनिट में कितनी बार धड़कता है तो ब्रून वस्था में हर्दय एक मिनिट में एक सो पचास बार धड़कता है एक धड़कन में लगबग कितना पंप होता है रक्त तो सत्तर मिली लीटर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रशनी के लिए एक धड़कन में रक्तपम्प होता है सामान मनुष का रक्तदाब कितना होता है तो 120 A80 पारा मिली ग्राम पारा जो है यह रक्तदाब होता है निम्न मैंसे मनुष में प्रमुक उत्सरजी अंग कौन से है तो यक्रत, खाल और रक उपरुक सभी मनुष में जो है उत्सरजी अंग है तो दोस्तों यह थे साइन्स के पचास कोश्चन के वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताएगा चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बहुत बहुत धन्यवाद